दोस्तों, मैं एक बार फिर से TIWARI COACHING CLASSES YouTube channel में आपका स्वागत करता हूँ। और आज की वीडियो में U.P.Board Class10 Supplementary Reader का पहला लेसन जो है पढ़ाया जाएगा। Supplementary रीडर का पहला जो चैप्टर है उसका टाइटल है The Inventor Who Kept His Promise. The Inventor वह आविष्कारक, इन्वेंट का मतलब आविष्कार करना, तो ओ आर लग जाने से नाउन बन गया, अर्थात आविष्कार करने वाला। दी Inventor वह आविष्कारक, हु जिसने, केप्ट निभाया, his Promise अपने वादे को, his Promise अपने वादे को। Thomas Alva Edison का ये कहानी है और हम पढ़ेंगे कि उसने अपने प्रॉमिस को कैसे निभाया, अपने वायदे को कैसे पूरा किया। यह कहानी, यह पाठ आपको बताएगा एक ऐसे जीवन के विषय में, एक ऐसे वैज्ञानिक के महान कार्यों के विषय में जो संसार को दिखा दिया कि यदि व्यक्ति में डिटर्मिनेशन है, यदि व्यक्ति में दृढ़ इच्छा है, तो उसके लिए कोई भी काम जो है संभव नहीं है, वो कुछ भी कर सकता है। Thomas Alva Edison का जन्म 1847 ईस्वी में हुआ था, अमेरिका में, एक अच्छे, एक अच्छे परिवार में। जब वह अमेरिका में जन्म लिया था तो उस समय electric bulb नहीं था, लोग कैंडल यूज़ किया करते थे, ऑयल लैंप यूज़ किया करते थे। उसने अपने देशवासियों से यह प्रॉमिस किया कि वह शीघ्र ही उन्हें electric bulb देगा। तो उसने अपने इस वायदे को कैसे पूरा किया, क्या-क्या हार्डशिप उसे फेस करने पड़े, कौन-कौन सी कठिनाइयाँ उसे झेलनी पड़ी, इस लेसन में हम जानेंगे, पढ़ेंगे। तो आते हैं लेसन के पहले ही पैसेज से शुरुआत करते हैं, पढ़ते हैं। When you want to read at night, when जब, you want आप चाहते हैं, टू रीड पढ़ना, एट नाइट रात को। व्हेन का मतलब क्या हुआ, जब हुआ। आपको पता है व्हेन असर्टिव सेंटेंस में भी यूज किया जाता है और इंट्रागेटिव में भी। व्हेन का मतलब कभी भी होता है, इंट्रागेटिव प्रोनाउन भी है ये। और क्या है, व्हेन का मतलब जब भी होता है, असर्टिव सेंटेंस में भी यूज किया जाता है as a conjunction. When you want, जब आप पढ़ना चाहते हैं, टू रीड एट नाइट, रात को, जब आप रात को पढ़ना चाहते हैं, you simply, आप आसानी से प्रेस, प्रेस कर देते हैं, दबा देते हैं ए स्विच, एक बटन को, एक बटन को आप दबा देते हैं, एंड और द इलेक्ट्रिक लैम्प, विद्युत बल्ब, गिव्स you light, आपको प्रकाश प्रदान करती है। डू you know, क्या आपको पता है, who invented the electric lamp, कि विद्युत बल्ब का आविष्कार किसने किया। He was an American, वह एक अमेरिका का था, अमेरिकन था, नेम्ड Thomas Alva Edison, जिसका नाम Thomas Alva Edison था, इसका नाम Thomas Alva Edison था। इवन इन his childhood, अपने बचपन से ही, Edison loved to do experiments, Edison प्रयोग करना पसंद करता था। He was fond of asking questions, वह शौकीन था प्रश्न पूछने का। And he was never satisfied, और वह कभी संतुष्ट नहीं होता था, till he got the right answers, जब तक कि उसे सही उत्तर नहीं मिल जाता था। वह जब प्रश्न करता था टीचरों से तो वह पूर्ण रूप से तब तक संतुष्ट नहीं होता था जब तक कि वह उसे सही उत्तर नहीं मिल जाया करता था। देयर आर मेनी स्टोरीज, बहुत सी ऐसी कहानियाँ हैं, अबाउट his childhood, उसके बचपन की, and here are a few of them, और उन कहानियों में से कुछ कहानियाँ इस लेसन में दी जा रही हैं, इस लेसन में यहाँ दी जा रही हैं। पढ़ते हैं आगे। वन डे, एक दिन, व्हेन जब, यंग एडिसन, वह युवा Edison, was at school, school में था। जब एक दिन जब एडिसन स्कूल में था, the teacher was telling the children, अध्यापिका बच्चों को बता रही थी, ए स्टोरी, एक कहानी, अबाउट the birds, पक्षियों के विषय में। ही गॉट अप, वह उठा, एंड आस्क्ड, और पूछा, दी टीचर, अध्यापिका से, madam why can't man fly like a bird, मनुष्य पक्षियों की तरह क्यों नहीं उड़ सकता। अध्यापिका बच्चों को कक्षा में पक्षियों के विषय में कहानी बता रही थी। उसके मन में आया कि आखिर मनुष्य जो है पक्षियों की तरह क्यों नहीं उड़ सकता, तो उसने मैडम से ये क्वेश्चन कर बैठा। क्या किया, कहा कि why can't man fly like a bird, कि मनुष्य जो है पंक्षियों, पक्षियों की तरह क्यों नहीं उड़ सकता है। Because man has no wings, क्योंकि मनुष्य के पास पंख नहीं होते। रिप्लाइड द टीचर, अध्यापिका ने उत्तर दिया। अध्यापिका ने कहा क्योंकि मनुष्य के पास पंख नहीं होते इसलिए मनुष्य जो है पतंगों की भांति पक्ष सॉरी पतंग पक्षियों की भांति आसमान में नहीं उड़ सकता है। The young boy thought for a moment, वह युवा लड़का कुछ क्षण के लिए सोचा, विचार किया, एंड आस्क्ड हर अगेन, और फिर से फिर से उससे पूछा, but kites have no wings, लेकिन पतंग के भी तो पंख नहीं होते, and still we can fly them in the sky, इस पर भी हम उन्हें आकाश में उड़ा सकते हैं, इस पर भी हम उन्हें आकाश में उड़ा सकते हैं। All the other boys laughed, सभी बच्चे हंस पड़े, and the teacher lost her patience, और अध्यापिका ने अपने धैर्य को खो दिया, अध्यापिका ने अपने धैर्य को खो दिया। शी थॉट, उसने विचार किया, उसने सोचा, उसके मन में आया, the boy was stupid and naughty, कि लड़का बहुत ही दुष्ट और शरारती है। And she asked her parent his parents, उसने उसके माता पिता को बुलाया और to take him out of the school, और उसे स्कूल से बाहर ले जाने के लिए कहा। His parents took him home, उसके माता पिता उसे बाहर ले गए। बट they knew, लेकिन उन्हें पता था, that he was not a stupid and stupid boy, कि एडिसन अर्थात वह बिल्कुल दुष्ट लड़का नहीं था। Edison was just eight years old when this happened, Edison मात्र आठ वर्ष का था जब यह घटना घटी थी। Young Edison found in his mother his best teacher, युवा एडिसन ने अपनी माँ को ही अपना सबसे अच्छा अध्यापिका पाया, अपना सबसे अच्छा टीचर पाया। She was patience enough, she was patience enough to answer all his questions, वह पूर्ण रूप से धैर्य रखती थी। टू आंसर, उत्तर देते समय, ऑल his questions उसके सभी प्रश्नों का, उसके सभी प्रश्नों का उत्तर दे, देते समय वह पूर्ण रूप से धैर्य रखती थी। And with her help and guidance, उसकी सहायता और उसकी देखरेख में ही मेड गुड प्रोग्रेस, उसने अच्छा विकास किया, एडिसन ने अच्छा विकास किया। He used to observe things very very closely, वह सूक्ष्म तरीके से बड़े ही नज़दीक नज़दीक से वस्तुओं का निरीक्षण करता था। And do a lot of experiments, और ढेर सारा प्रयोग करता था। Some of his experiments were silly, उसके कुछ प्रयोग मूर्खतापूर्ण थे। But he learned a lot from them, लेकिन फिर भी उनसे वह बहुत सारी चीज़ों को सीखता था। वह उन असफल प्रयोगों से, मूर्खतापूर्ण प्रयोगों से भी बहुत सारी चीज़ों को सीखता था।
वन मॉर्निंग, एक सुबह, वन मॉर्निंग एक सुबह, he was watching a bird, वह एक पक्षी को देख रहा था। एक सुबह वह एक पक्षी को देख रहा था। It flew down to the ground, वह ऊपर से उड़ करके ज़मीन पर आई। Picked up a few worms in its beak, अपनी चोंच में उसने कुछ कीड़े मकोड़ों को पकड़ा। एंड फ्लू अवे, और फिर से उड़ गई। This gave young Edison an idea, यह युवा एडिसन को एक विचार दे दिया। The bird is able to fly, पक्षी उड़ पाने में सफल है, सक्षम है। Because it eats worms, क्योंकि यह कीड़े मकोड़े को खाती है। Man can also fly if he eats worms, मनुष्य भी उड़ सकता है यदि वह कीड़े मकोड़ों को खाए। He said to himself, उसने खुद से कहा, अपने मन से कहा। He wanted to try the experiments on someone, वह इसका प्रयोग किसी पर करना चाहता था, वह इसका प्रयोग किसी पर करना चाहता था। He caught hold of a few worms, उसने कुछ कीड़े मकोड़े को पकड़े। Beat them into a pulp, और एक ओखली में उसे कूट दिया, बीट किया, कूट दिया। And mixed it in water, उसे जल का में घोल कर दिया, जल का एक घोल बना दिया, जल में घोल दिया। He took the mixture to the servant girl, उसने उस, उसने एक नौकर की लड़की को, नौकरानी को, उसने एक नौकरानी को क्या किया, उस घोल को दिया। एंड सेड टू हर, उससे कहा, this is a wonderful, this is a wonderful mixture, यह एक अद्भुत घोल है। If you drink this, यदि तुम इसे पियोगी, you can fly like a bird, तुम एक पक्षी की तरह उड़ सकोगी। Come on drink it and see, come on आओ, ड्रिंक it इसे पियो, एंड सी और देखो, देखो हम कैसे, तुम कैसे इस घोल को पी करके उड़ सकती हो। उसने क्या कहा, उसने कहा कि उस घोल को पी लो और यह देखो कि तुम कैसे आसमान में उड़ सकोगी। दी पुअर गर्ल, बेचारी लड़की, दी पुअर गर्ल बेचारी लड़की, बिलीव्ड हिम, उसकी बातों पर विश्वास कर गई। एंड ड्रैंक द मिक्सचर, और उस घोल को पी ले गई। बेचारी लड़की उस पर विश्वास, उसकी बातों को विश्वास कर गई और उस घोल को पी ले गई। वेल खैर, वेल खैर, शी डिडंट फ्लाई, वह उड़ तो नहीं सकी, बट she fail इल, लेकिन वह बीमार पड़ गई, लेकिन वह बीमार पड़ गई। यंग एडिसन्स मदर, युवा एडिसन की माँ ने वार्नड, उसे चेतावनी दिया, चे-, चेताया उसे, हिम उसे, not to do such silly experiments, कि ऐसा मूर्खतापूर्ण खोज वह न करे, ऐसा मूर्खतापूर्ण प्रयोग वह न करे। वंस एक बार, he went to a poultry farm with his mother, एक बार वह अपनी माँ के साथ पोल्ट्री फार्म में गया।
देयर वहाँ ही सा अ हेन, उसने एक वहाँ मुर्गी को देखा। It was sitting on its eggs, वह अपने अंडों पर बैठी हुई थी। He asked his mother about it, उसने इसके विषय में अपनी माँ से बातचीत किया, पूछा। एंड she answered, उसकी माँ ने उसे उत्तर दिया। The hen is hatching its eggs, मुर्गी अपने अंडों को से रही है, मुर्गी अपने अंडों को से रही है। आफ्टर सम टाइम, कुछ समय के बाद, chickens will come out of the eggs, मुर्गी के जो चूजे हैं वो अंडों से बाहर निकल के आएँगे, मुर्गी के चूजे अंडों से बाहर निकल के आएँगे। Why can't I hatch eggs, मैं अंडों को क्यों नहीं से सकता। दो थॉट यंग एडिसन, युवा एडिसन ने विचार किया, युवा एडिसन ने सोचा। द नेक्स्ट मॉर्निंग, अगली ही सुबह, he got a dozen eggs, वह एक दर्जन अंडों को लाया, एंड सैट ऑन देम, और वह उस पर बैठ गया। He got up after some time, कुछ समय के बाद वह उठा, कुछ समय के बाद वह उठा। But he didn't find any chickens, लेकिन वह किसी चूजों को नहीं पाया, किसी मुर्गी के अंडों को नहीं पाया। He had only smashed the eggs, सिर्फ उसने अंडों को स्मैश, फोड़ दिया था, तोड़ दिया था। एंड स्पॉइल्ड his shirts, और अपने कमीज को ख़राब कर लिया था। He got a good beating from his mother that day, वह उस दिन अपनी माँ से बहुत डांट खाया, वह उस दिन अपनी माँ से बहुत डांट खाया। A really funny boy wasn't he, क्या वह वास्तव में एक मजाकिया लड़का नहीं था। ही फेल्ड, वह असफल हो गया। इन ऑल दीज एक्सपेरिमेंट्स, इन सभी प्रयोगों में। But he had learn something from them, लेकिन वह उन असफल प्रयोगों से भी कुछ न कुछ सीख लिया था, उन असफल प्रयोगों से भी कुछ न कुछ सीख लिया था। ही हैड लर्नड, उसने सीखा था, that his ideas were wrong, कि उसके विचार गलत थे। He was fond of books, वह किताब का शौकीन था। And read quite a lot of them, बहुत सारी किताबों को पढ़ लिया था। His father gave him twenty five cents, उसके पिता पच्चीस सेंट्स दिया करते थे। For every book he read, उन किताबों के लिए जो वह पढ़ा करता था। He read widely with the pocket money he got, वह जेब खर्च के लिए जो भी पैसे पाया करता था उनसे बहुत सारी किताबों को खरीद के पढ़ लिया। He bought more books, वह और अधिक किताबों को खरीदा। And set up a small laboratory, his laboratory, और एक छोटा सा उसने एक प्रयोगशाला बना लिया। His mother encouraged him, उसकी माँ उसे उत्साहित किया करती थी। And helped him in the experiments, और उसके प्रयोग में उसकी सहायता भी किया करती थी, उसके प्रयोग में उसकी सहायता भी किया करती थी।
आफ्टर समटाइम्स, कुछ समय के बाद, आफ्टर समटाइम्स कुछ समय के बाद, एडिसन फाउंड, एडिसन ने पाया, एडिसन को लगा, एडिसन को महसूस हुआ, that he needed, कि उसे आवश्यकता थी, मोर मनी, और अधिक पैसों की, to carry on his experiments, उसके प्रयोग को जारी रखने के लिए। एडिस कुछ समय के बाद एडिसन को यह फील हुआ, एडिसन को लगा कि उसे उसके प्रयोग को कैरी ऑन करने के लिए, जारी रखने के लिए कुछ और अधिक पैसों की आवश्यकता थी। एंड और ही वांटेड मोर बुक्स, वह और अधिक किताबों को खरीदना चाहता था। एज ही हैड रेड, क्योंकि उसने पढ़ लिया था, ऑल the books, उन सभी किताबों को, ही हैड एट होम, जो उसके पास घर पर थे। ही वांटेड टू गो, वह जाना चाहता था, आउट, बाहर, वह बाहर जाना चाहता था, एंड सी न्यू प्लेसेस, और नए स्थानों को देखना चाहता था, एंड न्यू पीपल, और नए लोगों को। He wanted to read new books, वह नई किताबों को पढ़ना चाहता था, and to improve his knowledge, और अपने ज्ञान को बढ़ाना चाहता था, और अपने ज्ञान को बढ़ाना चाहता था। सो इसलिए ही डिसाइडेड, उसने निर्णय लिया, to take up a job, एक छोटी सी नौकरी करने के लिए, इन द रेलवे, रेलवे में। इसलिए उसने रेलवे में एक छोटी सी नौकरी करने का निर्णय लिया। एट फर्स्ट, पहले तो, प्रथम दृष्टया, प्रथम बार, his parents didn't like this idea, उन उसके माता-पिता को यह विचार बिल्कुल पसंद नहीं आया। As he was just twelve years old, क्योंकि वह सिर्फ बारह वर्ष का था। बट दे एग्रीड, लेकिन वो सहमत हो गए, when he gave them good reasons, जब एडिसन ने उन्हें अच्छा तर्क दिया, अच्छा अपने निर्णय के लिए अच्छा कारण बताया, अच्छा तर्क दिया, फॉर his decision, अपने निर्णय के लिए। सो इसलिए Edison became a newspaper boy and travelled up and down the train from, uh, to Detroit. इसलिए एडिसन एक समाचार पत्र विक्रेता बन गया और ट्रेन पर ऊपर नीचे यात्रा डेट्रॉयट तक करने लगा। ही सोल्ड न्यूज़पेपर्स, वह समाचार पत्रों को बेचता था, स्वीट्स मिठाइयों को बेचता था, एंड फ्रूट्स और फलों को बेचता था। And earn two dollars on the first day, और पहले ही दिन, अपने जॉब के पहले ही दिन उसने दो डॉलर कमा लिए। He said to his mother, उसने अपनी माँ से कहा, एट सपर, रात्रि के भोजन के समय, दैट नाइट, उस रात्रि, टेक दिस डॉलर मदर, माँ इस डॉलर को ले लो, एवरी नाइट, हर रात, आई शैल गिव you, मैं आपको दे दिया करूँगा, अ डॉलर, उस डॉलर को, फ्रॉम what I earn, जो मैं कमाऊँगा। And I kept his prom and he kept his promise, और उसने अपने वादे को इस तरह से निभाया, पूरा किया। इस तरह से उसने अपने वादे को पूरा किया, निभाया।
A year or two later, एक या दो वर्ष के बाद, एक या दो वर्ष के बाद Edison decided to produce his own newspaper. Edison ने खुद के समाचार पत्र को छापने का, संपादित करने का निर्णय लिया। He bought an old printing press, उसने एक पुराना छपाई का मशीन खरीदा, प्रिंटिंग प्रेस खरीदा। And set it up in his railway wagon, और उसे अपने रेलवे के डिब्बे में जो उसे मिला हुआ था उसने उसमें उसको सेट कर लिया, रख दिया, स्थापित कर दिया। He edited and printed his paper, वह अपने पेपर को एडिट करता था और छापता था। Sold a number of copies, बहुत सारी प्रतियों को बेचता था। एंड मेड मोर मनी, और ढेर सारा पैसा कमाता था। विच विथ द मनी, वह धन ही गॉट जो वह पाता था, जो वह कमाता था। He set up a small laboratory in his railway wagon, उसने एक छोटा सा प्रयोगशाला अपने रेलवे के डिब्बे में ही बना दिया। उसने एक छोटा सा प्रयोगशाला अपने रेलवे के डिब्बे में ही बना दिया। When he was fifteen, when he was fifteen, जब वह पंद्रह वर्ष का था, he met with an accident, उसके साथ एक घटना घटी, एक दुर्घटना घटी। दैट अफेक्टेड हिज कैरियर, जो उसके जीवन को अफेक्ट किया, प्रभावित किया। While he was doing an experiment in his laboratory, वह जब अपनी प्रयोगशाला में एक प्रयोग कर रहा था, the train turn round a corner, train एक कोने से मुड़ी। There was a sudden jolt, अचानक झटका लगा। And a bit of phosphorus fell on the floor, और फास्फोरस का छोटा सा टुकड़ा फर्श पर गिर पड़ा। ऑफ his carriage, उसके डिब्बे के। एंड it caught fire, उसने और उस फास्फोरस ने क्या किया, फास्फोरस के छोटे से टुकड़े ने आग पकड़ लिया। Before his he could put it out, इसके पहले कि वह उस आग को बुझा पाता, the newspapers had caught fires, समाचार पत्रों में भी आग पकड़ लिया। द फायर स्प्रेड, आग फैल गई। And Edison shouted for help, और एडिसन अपनी सहायता के लिए चिल्लाया, एडिसन अपनी सहायता के लिए चिल्लाया। द गार्ड केम, गार्ड अंदर आए। एंड टुगेदर, और दोनों साथ मिलकर के able to put out the fire, आग को बुझा पाने में सफल हो गए। बट लेकिन that was the, that was the end of Edison service on the train. वह दिन एडिसन की नौकरी का, एडिसन की सेवा का अंतिम दिन था। He was dismissed at the next station, अगले ही स्टेशन पर उसे उतार दिया गया, अगले स्टेशन पर उसे उतार दिया गया। द नेक्स्ट फाइव ईयर्स, अगले पाँच वर्षों तक Edison took up jobs in different cities, Edison ने भिन्न भिन्न शहरों में नौकरी किया। He made good use of, of the libraries and met experts in factories and workshops. वह लाइब्रेरीज का, पुस्तकालयों का और पुस्तकालयों का अच्छा उपयोग किया और विशेष फैक्ट्री और वर्कशॉप के विशेषज्ञों से भी मिला। ही आस्क्ड देम क्वेश्चंस और वह उनसे कुछ प्रश्न भी किए and learn a lot from them और बहुत सारी बातों को उनसे सीख लिया। And worked harder at his experiments और अपने प्रयोग पर बहुत सारा परिश्रम किया। ड्यूरिंग दिस पीरियड, इस समय के दौरान, इस पीरियड के दौरान, he was out of job for short time, कुछ समय के लिए वह शॉर्ट जॉब से बाहर भी रहा, उसने जॉब भी नहीं किया। And was staying with a friend और अपने मित्र के साथ वहीं रुका रहा। दिस यंग मैन अर्थात उसका मित्र was working in a company there, वहाँ एक कंपनी में काम कर रहा था। और इन that company, उस कंपनी में they had an important machine, बहुत सारी महत्वपूर्ण प्रयोग की मशीनें थी। वन डे, एक दिन, the machine stopped suddenly, machine अचानक रुक गई। एडिसन वॉज देयर, एडिसन वहीं था। एट that time, उस समय, ही, he had look, he had a look at the machine, उसने मशीन को देखा। And repaired it with a short time, कम समय में उसको बना दिया। The manager of the company liked Edison, मैं उस कंपनी का जो मैनेजर था एडिसन को बहुत पसंद किया। And gave him a good job, और उसे एक अच्छी नौकरी दे दिया। Edison paid off his debts, Edison ने अपने सारे कर्ज को चुकता कर दिया। एंड इम्प्रूव्ड हिज लेबोरेटरी, और अपनी प्रयोगशाला को विकसित किया, बढ़ाया, अपनी प्रयोगशाला को बढ़ाया। The next, the next six years, अगले छः वर्षों तक, Edison made a series of inventions, Edison ने प्रयोगों का श्रृंखला तैयार कर दिया। One invention followed another quickly, एक प्रयोग के बाद दूसरा, दूसरा तेजी से हुआ करता था। Edison earned more fame and money, Edison ने बहुत सारी ख्याति को कमाया और पैसे को कमाया। इन 1877, 1877 ईस्वी में, he was working on a machine, वह एक मशीन पर काम कर रहा था। That could reproduce the human voice, जो मनुष्य की आवाज़ को निकाल सकता था, पुनः दोहरा सकता था। द नेक्स्ट ईयर, अगले ही वर्ष, ही एक्चुअली मेड वन, उसने एक ठीक वैसा एक मशीन बना दिया, ठीक वैसा एक मशीन बना दिया। It was then called the talking machine, तब उसे टॉकिंग मशीन के नाम से पुकारा जाता था, तब उसे टॉकिंग मशीन के नाम से पुकारा जाता था। We call it the gramophone now, जिसे अब हम ग्रामोफोन कहते हैं। दिस सेम ईयर, ठीक उसी वर्ष, he was invited to the White House, वह उसे White House in Washington, Washington में व्हाइट हाउस में इनवाइट किया गया। आपको पता है व्हाइट हाउस क्या है, that is the name of the house, यह उस घर का नाम है where the president of the United States of America lives, जहाँ पर अमेरिका के राष्ट्रपति रहते हैं। व्हाइट हाउस उस घर का नाम है जहाँ पर यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के राष्ट्रपति रहते हैं। एडिसन वेंट there, Edison वहाँ गया, to show his new machine, अपने नए मशीन को दिखाने के लिए, टू दी प्रेसिडेंट, राष्ट्रपति को। और this made him famous all over America, यह बात, यह घटना उसे पूरे अमेरिका में प्रसिद्ध कर दिया। सभी लोग अब उसके विषय में जानने लगे। Now he was successful and prosperous, अब वह सफल भी था और धनवान भी था, समृद्ध भी था। He owed all this to his mother's help and encouragement, उसने इन सभी का श्रेय अपनी माँ की सहायता और उसके उत्साहवर्धन को दिया। And to his own hard work, और अपने स्वयं के कठिन परिश्रम को दिया। इन मार्च 1878, 1878 के मार्च महीने में he began to work on on an electric lamp, वह विद्युत बल्ब पर काम करना शुरू किया। वह विद्युत बल्ब पर काम करना शुरू किया। People used candles and oil lamps in those days, उन दिनों लोग ऑयल लैम्प्स और कैंडल्स, मोमबत्तियाँ यूज़ किया करते थे। They didn't have electric lights, उनके पास कोई विद्युत बल्ब नहीं था, विद्युत प्रकाश नहीं हुआ करता था। Edison promise to give them electric lights in two years, Edison ने उन लोगों से, अमेरिका के लोगों से वादा किया कि दो वर्षों में ही वह उन्हें विद्युत बल्ब दे देगा। When he said this, जब उसने इस बात को कहा, all the scientists laughed at him, सारे वैज्ञानिक उसकी हंसी ले लिए, हंसी उड़ा लिए, उस पर हंसने लगे। They said, उन वैज्ञानिकों ने कहा, that it was impossible, यह बिल्कुल असंभव है। उन्होंने क्या कहा, यह बिल्कुल इम्पॉसिबल है, यह असंभव है। But Edison was not worried at all, लेकिन एडिसन बिल्कुल इस बात से चिंतित नहीं था। He worked harder and harder, वह खूब कठिन से कठिन परिश्रम करता गया। He performed a thousand experiments, वह हजारों प्रयोग किए। But all of them failed, लेकिन सभी प्रयोग असफल हो गए। But he did not give up hope, लेकिन उसने अपने आशा को नहीं छोड़ा। I must keep my promise, मैं अपने वायदों, वादे को अवश्य पूरा करूंगा, टू the people, जो लोगों से मैंने किया हुआ है। He said, उसने कहा, टू हिमसेल्फ, स्वयं से, एंड वर्कड हार्डर स्टिल, और अब भी कठिन परिश्रम करता रहा। He was racing against time, वह समय के विपरीत दौड़ रहा था, वह समय के विपरीत चल रहा था, दौड़ रहा था। एट लास्ट, अंत में, ही सक्सीडेड, वह सफल हो गया, सफलता प्राप्त कर लिया। इन मेकिंग, बना पाने में, एन electric bulb, एक विद्युत bulb. After nearly one thousand, one thousand, after nearly one thousand and two hundred experiments, लगभग एक हज़ार दो सौ प्रयोग करने के बाद। वन ऑन न्यू ईयर्स डे, नए वर्ष के दिन 1880, 1880 ईस्वी में, ही एंड his workers, वह और उनके सहायक, put up electric lights at his laboratory, अपनी लेबोरेटरी में, अपनी प्रयोगशाला में विद्युत बल्ब को रख दिए। People from all over America, America के बहुत सारे लोग हर जगह से, पूरे अमेरिका के लोग केम आए हुए थे टू सी देखने के लिए that grand site, उस शानदार दृश्य को। Edison had kept his promise to the people, लोगों से किए गए अपने वादे को एडिसन ने पूरा किया हुआ था। ऑन फोर्थ सितंबर 1882, 1882 के च-, 4 सितंबर को फॉर द फर्स्ट टाइम पहली बार New York shone in the brightness of electric light, New York विद्युत बल्ब के प्रकाश से जगमगा उठा। न्यूयॉर्क विद्युत बल्ब के प्रकाश से जगमगा उठा। Edison served his country during the First World War. Edison ने प्रथम विश्व युद्ध के दौरान अपने देश के लिए सेवा भी किया, अपने देश के लिए काम भी किया। He made 40 war time invention, उसने 40 युद्ध पोत तैयार किए, युद्ध में, आ, काम आने वाले इन्वेंशन को बनाए। And was awarded a medal for his service, और अपने इस सेवा के लिए मेडल से उसे पुरस्कृत भी किया गया। इन 1929, 1929 ईस्वी में the silver jubilee of the inventions of electric bulb, electric bulb के आविष्कार की सिल्वर जुबली समारोह वॉज सेलिब्रेटेड, मनाया गया, सेलिब्रेट किया गया इन अ ग्रैंड मैनर, बड़े ही भव्य तरीके से। है सिल्वर जुबली का मतलब 50 वर्ष के बाद, आविष्कार के ठीक 50 वर्ष के बाद जो फंक्शंस मनाए जाते हैं उन्हें सिल्वर जुबली फंक्शंस कहा जाता है। तो कहा कि बड़े ही शानदार, बड़े ही भव्य तरीके से मनाया गया। और the president of the United States of America, United State of America के राष्ट्रपति received him and honoured him, उनका स्वागत किए, उनका अभिवाव-, अभिवादन किए। एट अ बिग फंक्शन, एक बड़े फंक्शन में। Edison got up at the function to thank the president. Edison function में उठा, फंक्शन में, समारोह में उठा, उन्हें थैंक यू करने के लिए, धन्यवाद करने के लिए, राष्ट्रपति को धन्यवाद देने के लिए। बट सडनली फेल, लेकिन अचानक वह बीमार पड़ गया। हिज इलनेस बिकेम वर्स, उसकी बीमारी और भी खराब हो गई। And he died on Sunday morning of eighteen October 1931। वह संडे, रविवार की सुबह 18 अक्टूबर 1931 में मर गया। दस इस तरह से एंडेड, समाप्त हो गया the great and eventful life, घटनापूर्ण और महान व्यक्ति के जीवन का।
Which will who enriched human life, जिसने मनुष्य के जीवन को इनरिच किया, धनवान बनाया, हैप्पीनेस प्रसन्नता से परिपूर्ण किया। He said once, उसने एक बार कहा था, आई शैल नेवर इन्वेंट, मैं कभी भी ऐसा कुछ भी निर्माण नहीं करूँगा, आविष्कार नहीं करूँगा, एनीथिंग किसी भी चीज़ का, विच विल डिस्ट्रॉय लाइफ, जो जीवन को नष्ट कर दे। I want to make people happy, मैं लोगों को खुश देखना चाहता हूँ, खुश बनाना चाहता हूँ। ही आल्सो सेड, उसने ये भी कहा था, the world has been in darkness too long, संसार बहुत समय से अंधेरे में रहा है। I would like to give to the world more laughter and more light, मैं संसार को और अधिक खुशी और अधिक प्रसन्नता प्रदान करना चाहता हूँ। He kept his word, उसने अपने वादे को पूरा किया। His gramophone has brought us more laughter, उसका ग्रामोफोन हमारे लिए अत्यधिक प्रसन्नता लाया, अत्यधिक खुशियाँ ले आई। एंड his electric lamp, और उसका विद्युत bulb, has given us more light, हमें बहुत सारा प्रकाश दिया, बहुत सारा प्रकाश प्रदान किया। टुडे आज our children, our country, हमारे देश को, एंड वर्ल्ड और हमारे संसार को, नीड्स आवश्यकता है, मोर मेन और अधिक मनुष्यों की, लाइक एडिसन, एडिसन की तरह। एवरी बॉय, हर लड़कों को, एंड गर्ल और लड़कियों को, should follow his great examples, उसके इस महान उदाहरण का अनुसरण करना चाहिए। तो इस तरह से एडिसन ने अपने वादे को पूरा किया। उसे बहुत सारे प्रॉब्लम्स को फेस करना पड़ा, उसे अगेंस्ट टाइम रन करना पड़ा, दौड़ना पड़ा, लेकिन कभी वह होपलेस नहीं हुआ। व्यक्ति जब होपलेस हो जाता है तो वह खुद हार जाता है, खुद से नहीं होपलेस होना चाहिए। व्यक्ति को हमेशा पॉजिटिव थिंकर होना चाहिए, हमेशा पॉजिटिव थिंक करके उसे अपनी लक्ष्य के प्रति हमेशा आगे बढ़ना चाहिए। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट, बहुत ही इंस्पायरिंग स्टोरी रही है Thomas Alva Edison जी का। इनसे आप सीखिए और हमेशा अपनी प्रतिज्ञा के प्रति दृढ़ बने रहिए। यदि आपको ये वीडियो अच्छे से समझ में आ गई हो तो इसको लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स तक शेयर करिए जो क्लास टेंथ में हैं, जिससे उस वो भी इसका लाभ ले सकें, और सब्सक्राइब भी करिए। Thank you.